नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपके सामने जो panty लेकर आया हूँ ये फुल्ली नेट है और बहुत ही यूनिक तरह की डिज़ाइन की है। दरअसल ये Bikini प्लस panty है। आ, इसका शेप जो है वो Bikini की तरह है, साइड में से हुक है जिससे ये बंद होती है। अभी मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताऊंगा। तो अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे Unique Product यूट्यूब चैनल को। और दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए या panty पसंद आए तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जिससे क्या है ना मेरा हौसला बढ़ेगा और मैं आपके सामने और भी अमेजिंग प्रोडक्ट जो वुमेंस लॉन्जरी या मेंस लॉन्जरी है या मेंस की जो ब्रीफ panty आती है वो मंगवाकर आपके सामने रिव्यू करूँगा। तो दोस्तों चलिए शुरुआत करते हैं। ये दो तरह की panty है, जिसमें से पहले हम ब्लैक से शुरुआत करते हैं। इसको हम साइड में रख देते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसका कलर ब्लैक है और ये मैंने panty निकाली है और ये panty के अंदर का जो इसको हम बाहर फेंक देते हैं। दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि फुल्ली नेट है, जैसा कि आपको शो हो रहा है कि फुल्ली नेट है और ये ऐसे ओपनली आती है। Panty जो है ये ओपनली आती है, कुछ इस तरह की इसकी डिज़ाइन है। जैसा कि एक Bikini रहती है ये उसी तरह की रहती है, लेकिन Bikini में क्या होता है ना कि यहाँ पे लेसेस रहती है जो जिसको आपको बांधना पड़ता है, और इसको आपको बांधने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि यहाँ पे आपके सामने ये जो ब्रा में हुक आते हैं ऐसे हुक हैं और यहाँ पे ये दूसरा हुक है जो यहाँ पे ऐसे इसमें लग जाता है, इसमें फंस जाता है और ये काफ़ी यूनिक डिज़ाइन है। तो इसको बांधने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, आपको पहले पहनकर और इसको ऐसे बांधना है और इसको इधर से इस तरीके से बांधना है और ये आपकी panty तैयार है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये panty तैयार है। ये थोड़ा गलत बन गया है, दरअसल ये अंदर की तरफ रहता है और आप देख सकते हैं कि फुल्ली नेट है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि विजिबल है, मेरे हाथ अंदर से आपको विजिबल नज़र आ रहे होंगे, पीछे भी विजिबल है, फुल्ली नेट है ये और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट नेट है, ऐसा कोई हार्ड नेट नहीं है, वो कहीं से भी सिलाई ऐसे निकली हुई नहीं है। और यहाँ पे हुक भी बहुत अच्छे तरीके से सिलाई की गई है, जिस वजह से यहाँ पे कोई पहनने अगर आप दिन भर भी वेयर करो तो कोई इचिंगनेस नहीं हो। जैसा कि आप देख सकते हैं कि पैंट को खोलने का तरीका कुछ इस तरीके से कि यहाँ से आप हुक खोलो और दूसरी तरफ से हुक खोलो तो ये panty खुल जाएगी। आपको नीचे से खोलने की ज़रूरत नहीं है, ये साइड से ही खुल जाती है। इसमें सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे नीचे आपको डबल कपड़ा दिया गया है, नीचे की साइड नेट है और यहाँ पे आपको कॉटन प्लस सेटन का कपड़ा दे रखा है जो कि आपको आरामदायक फील करवाता है। ये ब्लैक panty कुछ इस तरीके की है, जैसा कि आप देख सकते हैं।
और फुल्ली नेट है ही। अब चलते हैं हमारी दूसरी panty की तरफ, जो कि है ब्लू panty. ये भी कुछ इस तरीके की है, इसमें भी डिज़ाइन कुछ ऐसा ही है। पहले हम इसके अंदर का कागज़ फेंक देते हैं। और ये ब्लू panty भी कुछ इस तरीके की है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं। इसके नीचे भी यहाँ पे भी कपड़ा लगा हुआ है और यहाँ पे साइडों में ऐसे इसके भी हुक है, जिसको आप वेयर करते टाइम पे बांध सकते हैं। इसको मैं प्रॉपर आपको बांध कर दिखाता हूँ कि ये कैसे बनती है। ये आपको कुछ इस तरीके से बांधनी है। आप यहाँ पे साइडों में जैसे यहाँ पे ये ऐसे हुक लगाएंगे तो ये आपकी panty तैयार हो जाएगी और आप इसको वेयर कर सकते हैं। आप इसको वेयर करने के बाद ही आप इसे हुक लगाइए। आप पहले हुक नहीं लगा सकते हैं, वेयर करने के बाद ही इस पर हुक लगेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये ब्लू panty है और ये ब्लैक panty है। इस तरह की शो होएगी panty बनने के बाद में। ये पहले बिटनी की तरह रहती है, पर बिटनी में आपको लेसेस बांधनी पड़ती है, जो कि कभी कभार ढीली भी रह जाती है, लेकिन इसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं होती है। इस panty में आप लेसेस की जगह ऐसे हुक लगा सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस होता है। और ये फुल्ली नेट है तो बहुत ज़्यादा यूनिक और सेक्सी लुक आता है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये दूसरी panty हमारी तैयार है। ये हमारी ब्लैक panty तैयार है और ये हमारी ब्लू panty, दोनों ही फुल्ली नेट है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसके अंदर से भी मेरे हाथ विजिबल हो रहे हैं, आगे से और पीछे से। नेट भी इसका लमसम इसी के जैसा सॉफ्ट है, बहुत ही अच्छा नेट है। ऐसा कभी आपको फील नहीं होता कि आपने नेट वाली पहन रखी है, क्योंकि बहुत सारी पैंटियों में क्या है ना, हार्ड नेट आता है जो कि ज़्यादा देर पहनने पे आपको इचिंग होने लगती है, लेकिन इस panty में ऐसा कुछ भी नहीं होगा क्योंकि इसका नेट बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। इसकी जो सिलाई है वो भी काफ़ी अच्छी है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि सिलाई भी काफ़ी अच्छी कर रखी है कंपनी ने। और ये मैंने मीशो से मंगवाई है। आप मीशो से, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप ऑर्डर कर सकते हैं मीशो से। और बहुत ही ज़्यादा यूनिक और अच्छी क्वालिटी की है, आप इसे वेयर कर सकते हैं और ज़्यादा महंगी भी नहीं है, ये आपको दो सौ रुपये के अंदर मिल जाएगी। इसकी प्राइस जो है वो ऊपर नीचे होती रहती है, पर आपको ये दो सौ रुपये के अंदर आराम से मिल जाएगी। तो अगर आपको panty पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक ज़रूर करें और अभी तक अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मैं आगे आपके सामने और भी ऐसी ऐसी panty लेके आऊँ।
आपको panty वैसे पसंद तो आई होगी, I hope, मेरी यही उम्मीद है आप लोगों से कि Net panty है एक तो, और एक थोड़ी यूनिक तरह की panty है, तो मेरे को तो बहुत पसंद आई है ये panty. अगर आपको भी पसंद आई हो तो कमेंट में ज़रूर बताना कि ये panty कैसी लगी, और अगर पसंद नहीं आई हो तो क्यों नहीं आई उसका भी एक रीज़न बताना। ओके, धन्यवाद।